दोस्तों, अब तक का सबसे बड़ा rights issue लाया है reliance industries. आज इस वीडियो में हम प्रैक्टिकल बात करेंगे इस rights issue के कैलकुलेशन की। और जब आप ये एग्जांपल्स देखेंगे, हमने तीन एग्जांपल्स देखे दिए हैं दोस्तों इस वीडियो में, तो आप भी पूरे कॉन्फिडेंटली अपना भी कैलकुलेशन कर पाएंगे, ऐसी हमारी उम्मीद है, ऐसा हमारा भरोसा है दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, पूरा rights issue का कैलकुलेशन हम बताने वाले हैं। कैलकुलेशन से पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज आपको बता दें, तिरपन हजार एक सौ पच्चीस करोड़ का ये rights issue है, इंडिया का बिगेस्ट rights issue है। अब किस हिसाब से ये होगा, one equity share for every fifteen equity share, यानी कि जो रेशियो जो रहेगा वन इज टू फिफ्टीन का रेशियो रहेगा। यानी अगर आपके पास पंद्रह शेयर है तो आप एक शेयर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ऐसे समझना चाहें तो वैसे समझ सकते हैं। अब आज की तारीख में क्लोजिंग प्राइस रहा है चौदह सौ चौसठ रुपए, ये मैंने लिया हुआ है। और ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी सेवन, ये देखिए, ये मैं ब्लैक से कर दूं, ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी सेवन पर शेयर ये राइट्स का प्राइस है दोस्तों। अब ये जो रहेगा, जो rights issue है, reliance industries ने तीन डेकेड के बाद आया है दोस्तों, यानी तीस साल पहले आया था rights issue, उसके बाद रिलायंस ये rights issue लेकर आया है। अब हम आपको दोस्तों कैलकुलेशन समझा रहे हैं। देखिए, आज का करंट प्राइस ले लीजिए चौदह सौ चौसठ, ठीक है। Rights issue प्राइस है बारह सौ संतावन रुपए। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट फिगर है आपके लिए, ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी सेवन, ठीक है। अब राइट्स जो इशू होगा वन इज टू फिफ्टीन में होगा, यानी कि अगर आपके पास पंद्रह शेयर है reliance industries के तो आपको एक शेयर मिलेगा, ठीक है। ये एक शेयर को मैं ब्लू कर देता हूं, ये देखिए, ठीक है। अब ये चौदह सौ चौसठ रुपए में समझ लीजिए उसी समय में आपने रिलायंस के पंद्रह शेयर खरीद लिए, ठीक है, पंद्रह शेयर खरीद लिए तो आपने टोटल खर्चा कितना किया, इक्कीस हजार नौ सौ साठ। इतना तक आपको समझ में आया? यानी ये जो इक्कीस हजार नौ सौ साठ है, ये चौदह सौ चौसठ इंटू पंद्रह हमने कर दिया यहां पर, ठीक है। अब चूंकि पंद्रह शेयर है आपके पास, ठीक है, तो आपको rights issue में एक शेयर मिलेगा, ओके। अब ये एक शेयर की कीमत रहेगी कितनी, बारह सौ सत्तावन रुपए, ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी सेवन। तो ये ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी सेवन है और एक शेयर है, तो आपको टोटल जो आपके नंबर ऑफ शेयर्स जो है वो बढ़ के हो जाएंगे सोलह शेयर, ठीक है। ये पंद्रह और ये एक, ये rights issue का एक शेयर, तो सोलह शेयर आपके पास हो गए। और आपने टोटल खर्चा कितना किया, इक्कीस हजार नौ सौ साठ और एक शेयर आपने खरीदा तो ये हुआ बारह सौ तो टोटल आपका खर्चा होता है इक्वल टू तेईस हजार दो सौ सत्रह रुपए। आप, मुझे लगता है आपको थोड़ा समझ में आ गया होगा ये टोटल किस हिसाब से हमने किया है। तो ये हुआ आपका टोटल इन्वेस्टमेंट rights issue के बाद। अब ये तेईस हजार दो सौ सत्रह है इन्वेस्टमेंट और सोलह शेयर है, उनको हमने फिर डिवाइड कर दिया। देखिए यहाँ पर मैं इसको डिवाइड कर देता हूँ सोलह से, क्योंकि अब नंबर ऑफ शेयर आपके बढ़ चुके हैं। तो राइट्स के बाद आपका जो वैल्यू आती है वो आती है चौदह सौ इक्यावन रुपए। आपने खरीदा था स्टॉक कितने में? चौदह सौ चौसठ में और चौदह सौ इक्यावन, यानी आपको तेरह रुपए का अगर देखा जाए तो पर शेयर डिस्काउंट मिल रहा है। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है, चलिए एक और प्रैक्टिकल एग्जांपल दिखाता हूं। दोस्तों ऐसे भी इन्वेस्टर्स रहेंगे जिन्होंने हो सकता है रिलायंस में सोलह सौ रुपए के आसपास भी इन्वेस्ट किया हो। दिसंबर महीना में जब मार्केट अच्छी खासी थी, बहुत आगे उसका निफ्टी थी, तो सोलह सौ में भी इसका प्राइस था दोस्तों। तो उस सिचुएशन में कैसे होगा? सेम है, बारह सौ सत्तावन रहेगा issue price, one is to five का रेशियो। और समझ लीजिए इस बार आपने खरीदे हैं साठ शेयर, पंद्रह शेयर नहीं खरीदे हैं, साठ शेयर, सिक्सटी शेयर्स आपने खरीदे हैं, ठीक है। तो सोलह सौ इंटू साठ शेयर्स यानी टोटल आपका खर्चा हुआ ninety six thousand. One is to fifteen का रेशियो है, तो आपको मिलेंगे कितने शेयर? चार शेयर मिलेंगे राइट्स में अप्लाई करने के लिए। तो ये आप कितने में twelve hundred fifty seven into four करके आप खरीद लेंगे तो आपका टोटल खर्चा, जी हाँ, टोटल खर्चा पड़ेगा पांच हजार अट्ठाईस रुपए, ठीक है। अब टोटल शेयर आपके पास कितने हो गए? साठ और चार, चौसठ शेयर आपके पास हो गए, ठीक है। और आपका टोटल खर्चा कितना हुआ? छियानवे हजार पहले हुआ, बाद में आपने चार शेयर खरीदे बारह सौ संतावन के भाव में, तो और टोटल खर्चा हो गया आपका एक लाख दस हजार अट्ठाईस हजार, ठीक है, अट्ठाईस सौ, सॉरी, एक लाख दस हजार अट्ठाईस रुपए, ये आपका टोटल खर्चा हो गया। फिर से इसी को हम डिवाइड कर देंगे चौसठ रुपए के साथ, क्योंकि सॉरी चौसठ शेयर के साथ, ये चौसठ शेयर है आपके पास, तो वैल्यू उसकी घट के हो जाती है फिफ्टीन सेवेंटी एट। तो आपको एक तरीके से डिस्काउंट में शेयर मिल जा रहा है इक्कीस रुपए में, तो उनके लिए ये फायदा ही है। अभी शेयर भाव चल रहा है चौदह सौ, साढ़े चौदह सौ के आसपास, तो बारह सौ संतावन में उनको अगर ये स्टॉक मिल रहा है ऐसे इन्वेस्टर्स को, तो उनको अच्छा खासा एक एवरेज वो कर पा रहे हैं दोस्तों। चलिए, लेकिन ऐसे भी कुछ इन्वेस्टर्स होंगे जिन्होंने रिलायंस को हो सकता है बारह सौ संतावन रुपए से भी कम में खरीदा हो, तो उनके लिए क्या बनता है वो भी बता देते हैं दोस्तों।
ऐसे इन्वेस्टर्स के लिए एवरेज अप जैसी सिचुएशन बनती है। देखिए, समझ लीजिए आपके पास रिलायंस हजार रुपए में है, समझ लीजिए हजार रुपए में आपके पास है, रिलायंस का जो राइट्स आ रहा है 1257 में आ रहा है। तो कोई भी सोचेगा कि 1257 में तो मुझे तो बहुत अच्छी डील नहीं मिल रही है, लेकिन दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे इन्वेस्टर्स होते हैं जो लॉन्ग टर्म का सोचते हैं और वो एवरेज अप भी करते हैं, क्योंकि अच्छी कंपनी है तो ऐसा नहीं है कि कंपनी जब नीचे जाए तभी एवरेज में एवरेज करना चाहिए। ऐसे चक्कर में बहुत सारे एवरेज यस बैंक में भी किए गए हैं, लेकिन इन्वेस्टर फंसता है। अच्छी कंपनियों में एवरेज अप करते हैं, जो डी I Is है, एफ I Is है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। और बहुत सारे जो इन्वेस्टर्स है जो मार्केट को समझते हैं, जानते हैं, वो एवरेज अप भी करते हैं दोस्तों। तो अब उनके लिए क्या है, उन्होंने भी समझ लीजिए 60 शेयर खरीदे, साठ हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट किया, फिर 4 शेयर उनको मिले और ये 4 शेयर में उनका जो टोटल खर्चा होता है दोस्तों, ये टोटल खर्चा उनका होता है पांच हजार अट्ठाईस रुपए, क्योंकि ये है 1257, ये हम 1257, देखिए थोड़ी सी क्लैरिटी नहीं रहेगी, 1257 को 4 से हम डिवाइड कर दे रहे हैं तो ये 5028 आ रहा है, ठीक है। और 64 शेयर आपके पास रहे, यही है 60 से 4, 4 से ये 64, और आपका टोटल जो खर्चा हुआ है उसको मैं ग्रीन में कर देता हूँ, 60,000 और ये 5028 और ये पैंसठ हजार अट्ठाईस रुपए आपका टोटल खर्चा हुआ। तो आपका टोटल अगर हम बताएं तो आपका जो एवरेज जो कॉस्ट होता है वो हजार रुपए से बढ़ के एक हजार सोलह रुपए हो जाता है। तो उस हिसाब से आपका कॉस्ट सोलह रुपए बढ़ जाता है दोस्तों। तो कोई इन्वेस्टर होगा वैसा समझेगा कि ये हजार रुपए में है, मुझे खरीदना है, मैंने खरीदा था इनफैक्ट, और आज की तारीख में 1400-1500 में चल रहा है तो मेरे लिए महंगा होगा। तो ये राइट्स जो है उनके लिए बड़ा ही यूजफुल होने वाला है दोस्तों। अब दोस्तों लाख रुपए का प्रश्न है कि कंपनी क्यों ये rights issue ला रही है। रीजन एक ही है, कंपनी को डेट फ्री होना है, डेट नहीं चाहिए दोस्तों। आपने अगर मार्केट में देखा होगा पिछले 2-3 साल में अगर कोई कंपनी गिरी है तो दो ही कारण रहे हैं, या तो प्रोमोटर चोर था या फिर कंपनी बहुत ज्यादा डेट में थी, यानी बहुत ज्यादा लोन में थी। और आज की तारीख में आप रिलायंस का भी देखेंगे 0.6 0.7% के आसपास, 0.6 0.7 जो रेशियो है वो इसका नेट डेट है, तो वो बहुत ज्यादा है और बहुत बड़ी बैलेंस शीट है। तो वो खुद चाहेंगे कि जो बैंक से या फिर पेपर्स से जो भी उन्होंने उधार लिया है जो भी उन्होंने पैसा रेज किया है जल्दी से जल्दी वो सब किया जाए, खत्म किया जाए। और फेसबुक के साथ जो डील हुई है वो भी एक बहुत ही वेलकम स्टेप है, वही उनकी एक कोशिश रही है। और नेक्स्ट स्टेप में वो rights issue ला रहे हैं ताकि जल्दी से जल्दी कंपनी डेट फ्री हो, और उसके लिए उन्होंने एक एग्रेसिव टाइमलाइन भी रखी है। उन्होंने कुछ तीन चार महीने पहले कहा भी था कि मार्च 31 2021 तक का उनका टोटल टारगेट है कि वो जीरो डेट कंपनी बन जाए। और दोस्तों अगर ये जीरो डेट कंपनी बन जाती है तो एक बहुत ही बड़ा पॉजिटिव रहेगा, इन्वेस्टर्स को बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस भी आएगा दोस्तों। और यहाँ rights issue में एक और इंपॉर्टेंट बात बता दें कि जो प्रोमोटर है अंबानी साहब है, उनकी फैमिली है, वो लोग भी यहाँ पर सब्सक्राइब करने वाले हैं, ये चीज को भी आप नोट करके रखें। और दूसरा, अगर अनसब्सक्राइब भी जो होता है वो प्रोमोटर जो है वो उनको भी सब्सक्राइब कर लेंगे, तो ये बड़ा ही कॉन्फिडेंस देता है दोस्तों। उनका कहने का है, वो जो मैंने आपको बताया कि प्रोमोटर जो है अनसब्सक्राइब को भी करने वाले हैं, ये बड़ा ही पॉजिटिव है, ये चीज को आप जरूर ध्यान में रखें। और बाकी आप एज ए शेयर होल्डर है तो आपको अपना डिसीजन लेना है कि आपको राइट्स में अप्लाई करना है कि नहीं। शेयर भाव आपके पास 1400-1500 में है तो आप एवरेज डाउन कर सकते हैं, और अगर शेयर भाव आपके पास समझ लीजिए 800-900 में है तो आप एवरेज अप भी कर सकते हैं। 1400-1500 में आपको महंगा लग रहा है तो 1257 शायद उतना महंगा नहीं होगा दोस्तों। अपने व्यूज जरूर दीजिए, वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। धन्यवाद आपके टाइम के लिए।